Vrinda online study classes में एक बार फिर मैं आप सभी का स्वागत करती हूँ। जी हाँ दोस्तों, आप थंबनेल पर जो देख रहे हैं सही न्यूज़ है कि यूपी में सपा के सरकार बनने पर एक लाख साठ हज़ार खाली पदों पर बीएड बीटीसी नहीं बल्कि सिर्फ शिक्षा मित्रों की भर्ती होगी। तो इस तरह से सपा सरकार जब आपका बन जाएगा तो सिर्फ शिक्षा मित्रों की ही भर्ती की जाएगी, बीएड और बीटीसी धारी शिक्षकों की भर्ती नहीं की जाएगी। सत्ता में आते ही पुरानी पेंशन को भी बहाल किया जाएगा। प्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने पर एक लाख अट्ठावन हज़ार शिक्षा मित्रों को समायोजित करने के साथ ही पुरानी पेंशन को बहाल किया जाएगा। कोरोना काल में भाजपा की सरकार ने सोलह सौ शिक्षकों को मौत के मुंह में धकेलने का काम किया है, यह अखिलेश सरकार का कहना, अखिलेश जी का कहना है। माँ गंगा को साफ करने के नाम पर करोड़ों डकार गए और अब झूठी कस्में खा रहे हैं। योगी को लैपटॉप चलाना ही नहीं आता और योगी इसलिए नहीं दिए। उक्त बातें रविवार को सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने जिले के डीघ ब्लॉक के इमनार गांव में आयोजित प्रबुद्ध वर्ग सम्मेलन में किया। सपा प्रमुख ने सूबे का सर, सूबे की सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि गंगा बिहार की ओर बहती है, ऐसे में वहां से शव प्रयागराज की ओर कैसे आ सकते हैं। कहा कि मिर्जापुर में बन रहा विंध्य कॉरिडोर रोपवे योजना पूर्व की सपा सरकार की देन है। महंगाई पर भाजपा को घेरते हुए अखिलेश ने कहा कि पेट्रो पदार्थों के दाम भी बढ़ गए हैं। तो इस तरह से देखिए कि खुलेआम सपा सरकार अगर बन जाती है तो 12 घंटे के अंदर ही आपको शिक्षा मित्रों को नियुक्ति दे दी जाएगी और बीएड और बीटीसी जो की हैं अभ्यर्थी जो टेट पास है, सुपर टेट पास है, उनकी कोई नहीं सुनने वाला है और वो खाली बैठे रह जाएंगे। सपा सरकार के बनते ही सिर्फ 12 घंटे के अंदर ही शिक्षा मित्र बनेंगे सहायक अध्यापक। सरकार किसी भी की हो लेकिन रोजगारों के साथ छल किया जाता है। सरकार किसी की भी बने लेकिन बेरोजगार अभ्यर्थियों के साथ तो छल किया ही जाता है। इतनी भारी मात्रा में प्रदेश में बीएड और बीटीसी छात्र उपलब्ध होने के बावजूद भी अध्यापक शिक्षा मित्र ही बनेंगे। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट में एक मौका और शिक्षा मित्रों को देने की बात कही, उन्हें भी अन्य अभ्यर्थियों की तरह टेट और सुपर टेट क्वालिफाई करके ही नियुक्ति मिलनी चाहिए। इस तरह बारह घंटे के अंदर नहीं नियुक्ति मिलनी चाहिए। राजनीतिक दृष्टिकोण से कोई लेना देना नहीं है, किंतु अभ्यर्थी बेरोजगार भाई बहनों के साथ न्याय जरूर होना चाहिए। इनकी सरकार में तो एलटी की भर्ती निकली थी लेकिन मेरिट के आधार पर, लेकिन आज यह एलटी की जो परीक्षा करा के भर्ती हुई है उसमें परीक्षा पास करने वाले को ही नियुक्ति मिली है। फिर से नई एलटी की भी भर्ती आ रही है और उसमें भी परीक्षा के माध्यम से ही नियुक्ति की जाएगी। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। वीडियो पर बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।